बांदी कोई क्योब खंडिक शेत्र के वनपाल नाका गुड़ा कटला के गाउं जग सौली में पिछले कई दिनों से हरे भरे पेड़ों को काट कर अतिक्रमन करने की कोशिश की जा रही है यहां तक की कुछ लोगों ने अतिक्रमन कर वनविभाग की भूमी पर जोपडिया तक बना दी है वही इसकी शुकायत गरामिनों की तरफ से कई बार वनविभाग को दी गई जिसके चलते वनविभाग के करमचारी मौके पर पहुंचे और गरामिनों की समझाईश की और हरे भरे प्रेडों को काट कर जोपड़ी बना कर किये गए अतिक्रमन को हटाने की कोशिश की गई। कई दिनों से लगातार सुचना देने के बाद वनविभाग की टीम मौखे पर पहुंची लेकिन पूरी तरह से अतिक्रमन को हटाने की पाई। कुछ लोगों ने अतिक्रमन कर क सब्जा जमाने की नियत से वन विभाग की जमीन पर पांच जोपडिया पनाली जिसे वन विभाग के करमचारियों ने नश्ट किया लेकिन इन में से एक जोपड़ी को नहीं हटाने दिया गया। रोज से शिकायत के बाद वन विभाग की करमचारी आज पहुंचे और यहां पहुंचकर भी मात्रु फॉर्मालिटी करते हुए ही नशर आए। जोपड़ी के अंदर प्लांटेशन के अंदर कुछ जूली फ्लोरगों काटके अतिकर्मन किया जा रहा है। और उसके अंदर तीन चार जूपड़ी लगा दी गई थी और उनको ने चार को दोस्त कर दिये गा है। कि उसको शाम तक में अटवा दिया जाएगा। लेकिन जिस तरीके से जो ग्रामीन जूपड़ी के अंदर बैठे में और ग्रामीन कह रहे हैं कि सब मर जाएंगे लेकिन यह अटने नहीं देंगे। वही अब देखने वाली बात ये होगी कि वन विभाग की चार दिवारी में जो इस तरह से लोगों द्वारा कई भीका घूमी से हरे भड़े पेडों को काट कर छोपनी डाली गई और अतिक्रमण किया गया है। वन विभाग इन लोगों पर क्या कुछ कारवाई करता है और अपनी जमीन को किस तरह से वापिस लेता है या फिर ग्रामिनों के मिली भगत के आरोप सच्छे पाए जाते हैं।